जय हिंद दोस्तों। दोस्तों लेकर के आ गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण वेरी वेरी आईएमपी पर्यावरण के टॉप थर्टी प्रश्न, जो कि आपकी परीक्षा के लिए एक एक प्रश्न बहुत उपयोगी छांट करके ये प्रश्न लाए हैं। तो दोस्तों मेरा निवेदन है कि एक एक प्रश्न का आप कमेंट में बहुत अच्छे से उत्तर देना और अपनी तैयारी को मजबूत बनाना और दृढ़ करना। तो टॉप फिफ्टी स्टडी यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम प्रतिदिन ऐसे प्रश्न आपको ला रहे हैं, तो आप सब्सक्राइब करके तो निश्चित रूप से हमसे जुड़ ही गए होंगे। ना किया हो तो एक बार तुरंत सब्सक्राइब पर क्लिक कर दें और अपने एग्जाम की तैयारी को मजबूत करें, प्रतिदिन ऐसे ही स्टडी करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के प्रश्नों की। उत्तर बताने के लिए आप तैयार हो जाइए। चैनल को सब्सक्राइब आपने कर लिया है, अब शुरू करते हैं। पर्यावरण से अभिप्राय उन समस्त खाली स्थान से है जिनका प्रत्यक्ष प्रभाव मानव पर पड़ता है। ठीक है, अभी चार ऑप्शन दिए, आपको उत्तर बताना है, मैं भी बताऊंगा, कम समय आपको मिलेगा लेकिन पूरा काम अपन को करना है। दोस्तों आज सीटेट का ही पेपर था, बहुत सारे मित्रों ने बताया सर आपने जो ऐसे पर्यावरण के बीच बीच में प्रश्न दिए बहुत अच्छे महत्वपूर्ण रहे और कई प्रश्न बिल्कुल सेम के सेम फंसे हैं। तो मैं चाहता हूं कि ऐसे ही आप हमारे इन प्रश्नों पर निरंतर अभ्यास करते रहें और आपकी तैयारी मजबूत हो। तो आपको बता दें कि पर्यावरण से अभिप्राय उन शक्तियों, प्रक्रियाओं तथा तथ्यों से है जिनका प्रत्यक्ष प्रभाव मानव पर पड़ता है। अगला है, पर्यावरण के खाली स्थान घटक परस्पर क्रिया द्वारा जैव मंडल की रचना करते हैं। किसकी, कौन सी क्रिया के द्वारा करते हैं, जल्दी से बता। तो आपको बता दें कि पर्यावरण के जैव और अजैव दोनों घटक परस्पर क्रिया के द्वारा क्या करते हैं, जैव मंडल की रचना करते हैं। तो ए और बी इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। हमारे बताने से पहले आप कमेंट कर दीजिए, अपनी तैयारी का अंदाजा लगाइए अभी आप में तीस में से कितने बन रहे हो, कमेंट में जरूर बताएं करें। कई मित्र बताते हैं कि सर हम पे तीस में से इक्कीस बने, कहीं पे पच्चीस बने, कहीं पे सत्ताईस, किसी पे उनतीस उनतीस भी बनते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। पृथ्वी तथा वायुमंडल का वह भाग जिसमें सभी प्रकार के खाली स्थान विद्यमान होते हैं पर्यावरण के जैव मंडल में आता है। ठीक है, तो वायुमंडल का वह भाग जिसमें सभी प्रकार के खाली स्थान विद्यमान है पर्यामंडल के जैव मंडल में आते हैं। पर्यावरण जीव भी है, जंतु भी, वनस्पतियां, तो ये सभी इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। वही क्या है, जैव मंडल है पर्यावरण का। महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया, स्थल मंडल की बाह्य सतह जो हमारे पर्यावरण का निर्माण करती है खाली स्थान नामों से जानी जाती है। स्थल मंडल की आपको बाह्य सतह बताना है जो हमारे पर्यावरण का निर्माण करती है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। तो उसको पर्यावरण का निर्माण कौन करते हैं, महाद्वीप भी करते हैं, पहाड़ भी करते हैं, मरुस्थल भी करते हैं, ये सभी इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। याद रखिएगा, महाद्वीप, पहाड़, मरुस्थल, ये सभी हमारे पर्यावरण का निर्माण कर रहे हैं स्थल मंडल पे। और दोस्तों लाइक तुरंत कर दें, बिल्कुल लाइक फटाक से मार दें एक बार यदि अभी तक आपने वीडियो को लाइक ना किया हो, क्योंकि इतना काम आप सबको करना है। सृष्टि को खाली स्थान प्रदान करने वाले वायुमंडलीय तत्वों को सर्वोच्च भूमिका है। ठीक है, सृष्टि को खाली स्थान प्रदान करने वाले वायुमंडलीय तत्वों की सर्वोच्च भूमिका किसमें है?
फटाक से कमेंट कर दें दोस्तों। आज सी टेट में ऐसे ही प्रश्न हमारे फंसे हैं, तो मैं चाहता हूं अगला जो भी आप एग्जाम दे रहे हैं आपके बिल्कुल पेपर में ऐसे ही पेपर में क्वेश्चन आ जाए, बस मुझे इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। तो आपको बता दें कि सृष्टि को जीवन प्रदान करने में वायुमंडलीय तत्वों की सर्वोच्च भूमिका है। वायुमंडल में जीवनदायिनी जैसे खाली स्थान सूर्य प्रकाश और ऊर्जा आदि पाई जाती है। वायुमंडल में जीवनदायिनी जैसे, ठीक है, तो जीवनदायिनी के अंतर्गत ऐसे ही सूर्य का प्रकाश और ऊर्जा आदि पाए जाते हैं। तो वायुमंडल में क्या ऑक्सीजन होती है, नाइट्रोजन होती है, सब जीवनदायी हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, तो ये सभी हो जाएगा। ठीक है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, सूर्य प्रकाश और ऊर्जा, ये सब कुछ वायुमंडल में पाए जाते हैं। अगला है वायुमंडलीय तत्व को घेरे हुए है। कौन घेरे हुए है वायुमंडलीय तत्व को? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फटाक से कमेंट कर देना कि वायुमंडलीय तत्व को कौन घेरे है। हाँ, पहचान लें जल्दी से। तो आपको बता दें जो वायुमंडलीय तत्व है ना, उसको स्थलमंडल और जलमंडल ये दोनों घेरे हुए हैं। कौन घेरे हुए हैं? स्थलमंडल और जलमंडल दोनों। अगला है वायुमंडल के तत्वों का समुच्चय कहलाता है। वायुमंडल के तत्वों का समुच्चय क्या कहलाता है? समुच्चय मतलब जोड़। तो आपको बता दें कि वायुमंडल के जो तत्वों का जो समुच्चय है वह है मौसम और जलवायु। बिल्कुल सही आप लोग कमेंट में उत्तर देते हैं। जो लोग लाइव देखते हैं वो लाइव चैट में आकर के उत्तर दें, और जो बाद में देख रहे हैं वीडियो को लाइव नहीं देख पाए किसी कारणवश आठ बजे की क्लास, तो आप बाद में देख रहे हैं, क्योंकि हम इतना ज़्यादा समय आपका नहीं लेते हैं कि आप बाद में देखें तो आपको बोरियत महसूस हो, फटाफट ही लेते हैं। ठीक है, तो आप कमेंट में ज़रूर उत्तर बताने का प्रयास किया करें। आपको क्वेश्चन कैसे लग रहा है ये भी बताएं, किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप, ये तो कमेंट में सब लिख ही देते हैं अलग अलग, तो वैसे ही हम क्वेश्चन ला रहे हैं। वायुमंडलीय तत्वों के खाली स्थान के कारण पृथ्वी के धरातल पर विभिन्न प्रकार की वनस्पतियां या जीव पाए जाते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेंगे। तो आपको बता दें कि वायुमंडलीय के तत्वों में कैसे वनस्पतियां जीव पाए जाते हैं धरातल पर, तो असमान वितरण के कारण पृथ्वी के धरातल पर विभिन्न प्रकार की, आपने देखा होगा कई प्रकार के वृक्ष हैं, एक जैसे वृक्ष नहीं है, सब अलग अलग प्रकार के हैं, जीव भी अलग अलग प्रकार के। क्यों? क्योंकि असमान वितरण के कारण पृथ्वी और धरातल पर विभिन्न प्रकार के वनस्पतियां पाई जाती हैं। अगला है खाली स्थान द्वारा मानव अपने पर्यावरणीय ज्ञान में वृद्धि करता है। किसके द्वारा मानव अपने पर्यावरणीय ज्ञान में वृद्धि करेगा? दो ऑप्शन दिए हैं, जांच और भूल। अगला ऑप्शन है जांच एवं भूल विधि दोनों के द्वारा, या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जल्दी से चार ऑप्शन में से आप छांट लीजिए, हमने एक साथ कर दिए चारों ऑप्शन। तो आपको बता दें कि सी उत्तर इसका ठीक हो जाएगा, जांच एवं भूल के द्वारा व्यक्ति क्या करता है, पर्यावरणीय ज्ञान में वृद्धि करता है। और ये विधि अच्छी भी है।
अन्य जीवों के समान खाली स्थान भी पर्यावरण का एक अंग है। ठीक है, अन्य जीवों के समान खाली स्थान भी पर्यावरण का एक अंग है। क्या है? अन्य जीव तो हैं ही, ठीक है, पेड़ पौधे जीव जंतु ये तो हैं ही पर्यावरण के अंग, लेकिन एक और इन चार में से भाई क्या है? वह है मानव। ये भी पर्यावरण का एक अंग है, अपन भी अंग है। अगला है, निम्न में से किसके अनुसार पर्यावरण वह बाह्य शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है? किसने कहा कि पर्यावरण वह बाह्य शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है? तो आपको बता दें, एक कथन है, हाँ, ईजे रॉस का। किस किस किन महोदय का है? ईजे रॉस का। क्योंकि कथन के अनुसार भी एक दो प्रश्न आते हैं तो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कथन ले लिए जिनके पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ऐसे पर्यावरण में वह सब कुछ है, ये महत्वपूर्ण कथन है, वेरी वेरी आईएमपी। जिसको वेरी आईएमपी बोले मतलब वो समझ लेना कि पेपर में नज़दीक है, बिल्कुल महत्वपूर्ण है। तो पर्यावरण वह सब कुछ है जो किसी जीव या वस्तु को चारों ओर से घेरे रहता है और उसे प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। यह कथन किसका है? जल्दी से बता दीजिए यह कथन किसका है। इन तीन में से ही उत्तर है, चौथा ऑप्शन दिखाने की जरूरत नहीं। चलो एक ऑप्शन भी कम हो गया। अब बताओ दोस्तों, आपने सुना हो कि पर्यावरण वह सब कुछ है जो किसी जीव या वस्तु को चारों ओर से घेरे रहता। परिधन आवरण का अर्थ क्या होता है? पर्यावरण, परि मतलब चारों ओर से आवरण, यही क्या है? पर्यावरण है। तो यहाँ पर जो पूछ रहा है कि पर्यावरण सबको जो चारों ओर से घेरे उसे प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित भी करता है, तो यह जो कथन आपको बता दें कि यह कथन है गिस्बर्ट का। किसका है? गिस्बर्ट का। आगे देखें दोस्तों, एक और निवेदन, आपने पिछले वीडियो हमारे ना देखे हों, ऐसे ऐसे ही वीडियो हैं सेम, ऐसे ही इससे अच्छे अच्छे और ऐसे ही प्रश्न हैं, तो आप हमारे पर्यावरण की प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। सबसे बेस्ट आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर टॉप फिफ्टी स्टडी, आप यूट्यूब पर टॉप फिफ्टी स्टडी सर्च करेंगे, क्रम से आपको हमारे वीडियो मिलेंगे। आपके तैयारी के हिसाब से सभी सब्जेक्ट की आपको वीडियो मिल जाएंगे, तो आप जरूर करें, चाहे आप संस्कृत पढ़ रहे हो, चाहे हिंदी की तैयारी कर रहे हो, चाहे बाल विकास की, चाहे मैथ्स की, चाहे सोशल साइंस की, आप जो भी तैयारी कर रहे हैं आपको वीडियो मिलेंगे और ऐसे ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलेंगे। तो पर्यावरण व्यक्ति के खाली स्थान स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। कौन से स्वास्थ्य को प्रभावित करता है पर्यावरण? किस कौन सा स्वास्थ्य प्रभावित होगा? शारीरिक स्वास्थ्य। ठीक है, अब देखें पर्यावरण खाली स्थान प्रकार का होता है। जल्दी से बता दीजिए पर्यावरण कितने प्रकार का है। तो आपको बता दें कि पर्यावरण दो प्रकार का होता है। मैं एक पीडीएफ में ये आ चुका है दो प्रकार कौन-कौन से, तो मैं चाहूँगा कमेंट में आप उत्तर बताइए, नहीं बनेगा तो अगले वीडियो में बता दूंगा, लेकिन अभी आप कमेंट में उत्तर दीजिए पर्यावरण दो प्रकार का कौन सा है। ये तो बता दीजिए दो प्रकार का, लेकिन कौन से दो प्रकार हैं उनके नाम जल्दी से लिख दीजिए।
भौतिक पर्यावरण को खालिस्तान पर्यावरण भी कह सकते हैं। एक तो आई गया लगता है। तो भौतिक पर्यावरण को खालिस्तान पर्यावरण भी कहते हैं। तो भौतिक पर्यावरण को कहते हैं प्राकृतिक पर्यावरण, ठीक है, प्राकृतिक पर्यावरण कहते हैं भौतिक पर्यावरण को, ठीक है। अगला देख लें, जैविकीय पर्यावरण को खालिस्तान भागों में बांटा जा सकता है। जैविकीय पर्यावरण उसको कितने भागों में बांटा जा सकता है, ये ऑप्शन दिए हैं। तो आपको बता दें कि जैविकीय जो पर्यावरण है उसको उत्पादक में भी बांटते हैं, उपभोक्ता और विनाशक तीनों में। तो ये तीनों इसका उत्तर ठीक हो जाएगा, क्या, जैविकीय पर्यावरण। दोस्तों उम्मीद है प्रश्न आपको पसंद आ रहे होंगे। चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, साथ में वीडियो को लाइक कर लिया होगा। प्राकृतिक पर्यावरण के खाली स्थान मुख्य घटक हैं। प्राकृतिक पर्यावरण के आपको घटक बताना है तो आपको बता दें प्राकृतिक पर्यावरण के घटक एक पानी है, हवा भी है, भूमि भी है, तीनों हैं, ठीक है। कुछ सरल क्वेश्चन है, कुछ कठिन है, पेपर भी ऐसे ही आता है। खालिस्तान हमारे प्राकृतिक पर्यावरण के अंग हैं। प्राकृतिक पर्यावरण के अंग कौन कौन से, महत्व देखो आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ा करें, ठीक है। खालिस्तान हमारे प्राकृतिक पर्यावरण के अंग हैं, तो आपको बता दें प्राकृतिक पर्यावरण के अंग कौन है, पेड़ पौधे हैं प्राकृतिक पर्यावरण के अंग। पर्यावरण प्रदूषण के मुख्य घटक हैं। पर्यावरण प्रदूषण किन कारणों से होता है, उसके घटक आपको बताना है। तो आपने बचपन से ही पढ़े होंगे पर्यावरण पर, जब आप निबंध लिखते थे कि यह जल प्रदूषण हो रहा है, उद्योगों से निकलने वाली जो है मतलब गंदे वो पानी है उस कारण से वायु प्रदूषण हो रहा है, ठीक है, हवा वो निकल रही है धुआँ, और ध्वनि प्रदूषण हो रहा है। तो ये सभी इसका उत्तर हो जाएगा। पर्यावरण बचपन में पढ़ी है लेकिन अच्छे से नहीं पढ़ी है, याद नहीं रहा, बचपन का भूल गए, इसलिए आज फिर पढ़नी पड़ रही है, ठीक है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं थी, लेकिन अपन ने बचपन में इतने अच्छे से नहीं पढ़ी होगी भाई कि आज फिर पढ़नी पड़ रही, जब पता नहीं था कि कितनी काम में भी आएगी। तो वायु प्रदूषण की समस्या खाली स्थान प्रदूषण से भी अधिक जटिल है। जो वायु प्रदूषण की समस्या है वो किस प्रदूषण से भी ज़्यादा जटिल है? तो आपको बता दें कि वह सबसे जटिल जो वायु प्रदूषण की समस्या है, लेकिन किस प्रदूषण, जल प्रदूषण से भी ज़्यादा जटिल है। जल प्रदूषित हो रहा है लेकिन वायु तो और ज़्यादा दिक्कत है भैया। वायु प्रदूषण के कारण क्या होगा, दिल्ली में आप सब लोग देखते हैं न्यूज पे क्या स्थिति है वायु प्रदूषण के कारण। शिक्षा द्वारा खाली स्थान की शिक्षा अध्यापक के सहयोग के बिना दी ही नहीं जा सकती। कौन सी शिक्षा है जो अध्यापक के सहयोग के बिना नहीं दी जा सकती? इन चार तीन शिक्षाएं यहाँ पर दी हैं, एक तो ऑप्शन में से कोई नहीं है, फटाक से आप उत्तर बता दीजिए दोस्तों। और ऐसे प्रश्नों को हमें निरंतर पढ़ना है, डेली पढ़ना है, तो आप बस हमसे जुड़े रहिए और निरंतर अपना ये अभ्यास जारी रखिए, एक कंटिन्यूटी बनाए को रखिए। तो आपको बता दें अच्छे पर्यावरण की शिक्षा अध्यापक के बिना नहीं दी जा सकती है।
स्वास्थ्य विज्ञान के अंतर्गत शुद्ध जल का महत्व व अशुद्ध जल से उत्पन्न लोगों, रोगों का अध्ययन किया जाता है। जल्दी बता दें यह कथन कैसा है? तो स्वास्थ्य विज्ञान के अंतर्गत शुद्ध जल का महत्व व अशुद्ध जल से उत्पन्न रोगों का अध्ययन किया जाता है, यह अनिश्चित है, निश्चित नहीं है कि ऐसा ही है, ठीक है, ऐसा। प्राकृतिक पर्यावरण के साथ सांस्कृतिक पर्यावरण को जोड़कर किसकी संज्ञा दी गई है? प्राकृतिक पर्यावरण को सांस्कृतिक पर्यावरण के साथ जोड़ करके किसकी संज्ञा दी गई है? तो आपको बता दें कि वह हो जाएगा, उसको दी गई है सांस्कृतिक, प्राकृतिक पर्यावरण को सांस्कृतिक पर्यावरण के साथ जोड़ा, फिर उसको दे दी भौगोलिक पर्यावरण। कौन सी संज्ञा दे दी दोस्तों? भौगोलिक पर्यावरण। किसी भूभाग के वायुमंडल की दशा, तापमान, वर्षा, आर्द्रता, वायु की दशा, वायु दाब आदि के वार्षिक औसत को क्या कहा जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, क्या कहते हैं? तो आपको बता दें वायुमंडल के जो दशा है, तापमान की हो, आर्द्रता हो, वायु की दशा हो, सब कुछ क्या कहलाती है? जलवायु कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? जलवायु, याद रखिएगा। प्रभावी दशाओं का वह संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं पर्यावरण कहलाता है। पर्यावरण की परिभाषा किसने दी? अलग-अलग परिभाषाएँ अलग-अलग विद्वानों ने दी हैं, तो एक आध तो कम से कम पूछ ही लेंगे, ठीक है। तो हम बीच-बीच में जो महत्वपूर्ण पूछी जाती हैं वो ले आएंगे। तो प्रभावी दशाओं का वह संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं, पर्यावरण की परिभाषा आपको बता दें कि यह जो पर्यावरण की परिभाषा वह दी थी टांसले महोदय ने। किन्होंने दी थी? टांसले ने। क्या कहा कि भाई संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं वही क्या है? पर्यावरण है। निम्न में से पर्यावरण को प्रदूषित करने वाला मुख्य प्रदूषक, वेरी वेरी आईएमपी। पर्यावरण को प्रदूषित करने वाला इनमें से कौन सा जो है मुख्य प्रदूषक है, सबसे मेन है जो पर्यावरण को प्रदूषित करता है? तो आपको बता दें कि कार्बन डाइऑक्साइड नहीं करता, कार्बन मोनोऑक्साइड भी नहीं है प्रमुख प्रदूषक, और सल्फर डाइऑक्साइड भी प्रमुख प्रदूषक नहीं है। तो उपर्युक्त में से कोई नहीं इसका उत्तर हो जाए। कई बार लोग ये तो कभी लगाते नहीं, मैंने देखा, इसकी जगह उपर्युक्त सभी हो तो कई लोग, हर लोग तुक्का लगा देंगे, लेकिन उपर्युक्त में से कोई नहीं, बहुत कम लगाते हैं, वो वो ही लगाते हैं जिनको परफेक्ट पता हो। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? मुख्य प्रदूषक ये तीनों नहीं है, डी उत्तर इसका ठीक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ रहा है, अच्छे ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है तीन मित्रों तक, अपने तीन व्हाट्सएप ग्रुपों में या तीन फेसबुक ग्रुपों में या टेलीग्राम में। इतना काम आप करते जाइए, प्रश्न डेली हम ऐसे ही लाते जाएंगे और अपन तैयारी को मजबूत बनाते जाएंगे। देखें, मृदा भूपटल का वह क्षारित पदार्थ है जिसमें अनेक कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थों का सम्मिश्रण होता है तथा वह पौधों को उगाने में आवश्यक भोज्य पदार्थ प्रदान करता है। निम्न में से यह किसने लिखा था? चार में से किसका कथन है? जल्दी से बता दीजिए किनका कथन है ये।
हम्म तो आपको बता दें यह जो कथन है वह हिलगार्ड महोदय का। किनका है? हिलगार्ड का। <clears throat> अगला महत्वपूर्ण है, सर्वप्रथम रेडियोधर्मी प्रदूषण का प्रभाव कहाँ अनुभव किया गया? तो रेडियोधर्मी प्रदूषण होता है उसका प्रभाव सबसे पहले कहाँ अनुभव किया गया है? तो आपको बता दें कि रेडियोधर्मी जो प्रदूषण है इसका सबसे पहले जो प्रभाव अनुभव किया गया था वह किया गया था जापान में। कहाँ? जापान में। ठीक है, जब पान खा के अच्छे रेडियो सुना तो रेडियोधर्मी प्रदूषण का अनुभव भी हो गया, ऐसे याद रख लीजिएगा, इसको याद करना है, इसलिए मैंने इस ट्रिक सामान बता दी। पर्यावरण जीव के पारिस्थितिक कारकों का योग है। पर्यावरण जो है वह जीव के पारिस्थितिक कारकों का योग है, यह कथन किसने कहा था? इन चार आज लगभग कथन आए हैं दोस्तों, चारों को एक बार दोबारा पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण है। तो आपको बता दें कि यह जो कथन है भाई एक कहा था कि पर्यावरण जीव के पारिस्थितिक कारकों का योग है, ये कहा था ए फिटिंग महोदय ने। ठीक है, ए फिटिंग महोदय ने क्या कहा कि पर्यावरण पारिस्थितिक कारकों का योग है। इस प्रकार से दोस्तों आज के प्रश्नों पर चर्चा की, कल फिर हम ऐसे ही प्रश्न लाएंगे। डेली आपको मैंने कहा था कि 10 से 15 मिनट निकालिए और आपके पर्यावरण में से 30 में से हम 30 का जो लक्ष्य लेकर के चल रहे हैं या जिसके और ज़्यादा के भी आते हैं किसी एग्जाम में, तो उतने नंबर आपको परफेक्ट मिलने वाले हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। बस आपको डेली 15 मिनट दे करके यदि आपको एक अच्छी जॉब मिलती है तो मैं चाहता हूं कि 24 घंटे में आपके पर्या इन 15 मिनटों का सदुपयोग होगा और निश्चित रूप से आपकी तैयारी मजबूत बनेगी, सुदृढ़ होगी और आप परीक्षा में सफलता भी प्राप्त करेंगे। तो चलिए अगले वीडियो में पुनः चर्चा करेंगे, जुड़े रहिए। और पर्यावरण की प्लेलिस्ट मैंने देखो स्क्रीन पर दे दी है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए और हमारे जो पिछले वीडियो अपलोड हुए हैं वो देख लीजिए। तो चलिए मुलाकात करेंगे। जय हिंद।